राजनाथ सिंह के बेटे नीरज सिंह ने अपने परिवार के साथ आज मतदान किया। मतदान के बाद ANB न्यूज़ से खास बातचीत में उन्होंने साफ तौर से कहा कि उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से योगी सरकार बनने जा रही है।
उत्तर प्रदेश में चौथे चरण का इस समय मतदान जारी है। हमारे साथ ज्यादा बातचीत करने के लिए केंद्रीय केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के बेटे नीरज सिंह मौजूद हैं। सर, क्या लग रहा है उत्तर प्रदेश में अब की बार?
आएंगे योगी ही। एक जनता के मन में एक विश्वास का भाव जगा है। जिस प्रकार से विकास युक्त एक भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन देने का काम हमारी सरकार ने किया है, मुझे गौरव है कि विकास के नए मापदंड स्थापित हो रहे हैं, सुरक्षा का माहौल है, लॉ एंड ऑर्डर के फ्रंट पे जो काम किया है, जनता इन मुद्दों को देखते हुए अपना वोट कर रही है।
विपक्ष कह रही भारतीय जनता पार्टी ने जो वायदे किए हैं वो पूरा नहीं किया है, भारतीय जनता पार्टी झूठ पार्टी बनकर रह गई है।
ये विपक्षी पार्टियां तो अपने दावे करेंगी, पर मुझे लगता नहीं है कि उनकी दाल गल रही है। पूरी थम्पिंग मेजॉरिटी के साथ माननीय योगी जी की सरकार 10 मार्च को आपको दिखाई देगी।
कानून व्यवस्था के लिए को लेकर आप लोग कह रहे हैं कानून व्यवस्था बहुत अच्छी है, लेकिन विपक्ष कह रहे हैं कानून व्यवस्था अच्छी नहीं है। आईपीएस भगोड़े हैं और भी कई जगह हाथरस में जो कांड हुआ और आधी रात को जला दिया गया, इस तरह कई मुद्दे हैं जिसको घेर रही है।
जो इक्का दुक्का मामले हुए भी उस पर भी हमारी पार्टी ने कठोर कार्रवाई करने का काम किया है और कहीं ना कहीं आज माफिया राज जो पूर्ववर्ती सरकारों में राजनीतिक संरक्षण पाता था, आज वो नहीं है। आज पुलिस जो है पूरी तरह से जिम्मेदारी के साथ एक निर्भीक और एक ईमानदार नेतृत्व के साथ जो है ऐसे माफियाओं पर के संस्थानों पर बुलडोजर चलाने का काम कर रही है।
सर, आज शाम छह बजे के बाद 231 सीटों पर चुनाव हो जाएंगे, मतदान हो जाएंगे। क्या लग रहा है भारतीय जनता पार्टी कहाँ पर खड़ी है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी 300 पार है, उत्तर प्रदेश में 300 पार है और बहुत ही हर्ष है इस बात का कि माननीय योगी जी पुनः मुख्यमंत्री के रूप में आ रहे हैं।
धन्यवाद बातचीत करने के लिए आप नीरज सिंह जी, जिनका साफ तौर से कहना है कि भारतीय जनता पार्टी इस बार 300 के पार होगी। कैमरा पर्सन सौरभ के साथ अंकित श्रीवास्तव, ANB news, लखनऊ।